बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको Chicken Shawarma बनाना सिखा रहे हैं। चिकन शवारमा के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो ये है: मैदा आधा किलो, बेकिंग पाउडर 1 चम्मच, नमक 1 चम्मच, शुगर 1 चम्मच, दही 1 चम्मच, ऑयल लेंगे आप हस्बे ज़रूरत, सुरख मिर्च 1 चम्मच, अदरक और लहसुन का पेस्ट बना हुआ है ये आप लेंगे 1 चम्मच, चिकन लेंगे 300 ग्राम, काली मिर्च हाफ टी स्पून, शिमला मिर्च लेंगे ये आप 3 अदद ले लें, और टमाटो 1, पत्ता गोभी आप लेंगे और टमाटो केचप लेंगे, मेन्यूज़ लेंगे। सबसे पहले हम ये मैदे को तैयार करेंगे। इसको तैयार करने के लिए हम इसमें डालेंगे नमक, बेकिंग पाउडर, शुगर। अब हम इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। इसे बनाने के लिए पहले अपनी आप हैंड वॉश कर लें। अब हम इसमें मिलाएंगे 2 चम्मच ऑयल। अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसमें मिलाएंगे दही। अब इसमें मिला लिया दही। दही मिलाने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब हमने लिया है नीम गर्म पानी। अब हम इसमें नीम गर्म पानी थोड़ा थोड़ा मिलाएंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करते जाएंगे।
अब हम चिकन को मैरिनेशन के लिए रखते हैं। इसमें हमने 1 चम्मच सुरख मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट बना हुआ है 1 चम्मच, दही 2 चम्मच, नींबू का रस 1, काली मिर्च हाफ टी स्पून, नमक हाफ टी स्पून। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसे 15 से 20 मिनट तक इसे मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। कम से कम भी इसे 15-20 मिनट लगेंगे मैरिनेट होने के लिए। अब हमने ये पत्ता गोभी है, पत्ता गोभी को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसे बोल में डाल देते हैं। शिमला मिर्च को काटते हैं, इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है और काटने के बाद फिर इसके बीज अलग कर देंगे। इसके बाद हम टमाटर लेंगे, टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे।
अब हम 2 चम्मच ऑयल इसे गरम करते हैं। अब ये हमारा जो चिकन है वो मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसमें पानी वगैरह कुछ यूज़ नहीं करना, ये खुद ही अपना पानी छोड़ देंगे। चिकन और दही अपना वो खुद ही पानी छोड़ देंगे और अपने पानी से ये गल जाएगा अच्छी तरह से। गल जाने के लिए इसे अब पहले पकना शुरू हो जाएगा। हमारा चिकन जो पकना शुरू हो गया है। अब हम इसे मज़ीद गलने के लिए ऊपर से ढक कर रख देते हैं। अब ये देखिए हमारा जो चिकन है वो मुकम्मल तौर पे गल चुका है। अब हम इसमें शिमला मिर्च मिला लें, ये पत्ता गोभी, टमाटर। अब बस इसे हल्का सा फ्राई कर लें और फ्राई इतना करना है कि इसका सब्जियों का जो कुरकुरापन है वो, क्योंकि सब्जियां वो थोड़ी थोड़ी कच्ची ज़्यादा अच्छी लगती हैं। वैसे अब हमने इसे इतना ही भूनना है। ये देखिए सब्जियां बिल्कुल फ्राई हो चुकी हैं और हम इसे निकाल। अब ये हमारी जो चिकन है वो रेडी हो चुका है। अब हम उसकी तरफ जाते हैं, वो अपने मैदे की तरफ। ये देखिए अब हम इसे बेलना शुरू करते हैं।
अब हम इसे पकाते हैं। इसे पकाने के लिए अपना वो चूल्हा जो आंच कम रखें और इसे हल्की आंच पे पकने दें। फिर ये हल्का सा ब्राउन कलर इस पे आएगा, अच्छा लगता है। ज़्यादा आंच तेज़ नहीं करनी। इसे 3 से 4 मिनट लगते हैं पकने के लिए। अब ये देखें, बिल्कुल हल्का हल्का ब्राउन कलर आ रहा है इस पे। बस हमने इतना ही इसे पकाना है, मज़ीद इसे नहीं पकाना। बस इतना ख्याल रखें कि ये कच्चा ना रहे। अब हमारी ये जो रोटी है ये बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसके ऊपर हमने टमाटो केचप लगाना है। ये हमारे घर में तो बहुत पसंद करते हैं, इसलिए हमने टमाटो केचप ही लगाना है। मायोनीज लगा रहे हैं। आप इसे ट्राई कीजिएगा ज़रूर, आपको बहुत पसंद आएगा। और आप देखिएगा बहुत इजी तरीके से ये बन जाता है। ये हमारा जो चिकन है वो देखिए इस तरह हमने इसके अंदर लगा लेना है। इसके बाद हमने इसका रोल बनाना है।
अब हमने इस पर मेयोनीज़ लगाना है। ये
पीछे होके पानी पीछे होके बना।
देखिए, अब इसके ऊपर लगा दिया है। अब हम इसका रोल बनाएंगे। ये देखिए, हमारी जो रोटी है वो भी गर्म है और जो हमारा चिकन है वो भी गर्म है, इसीलिए हम इसे ऐसे रख देते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म है इसलिए। ये देखें,
अब ये हमारा शवारमा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसके आपको ज़रूर पसंद आएगा, घर में ट्राई कीजिएगा। बड़ी इजी तरीके से बन जाता है। अपने बच्चों को बना कर दीजिएगा और आपको बहुत पसंद आएगा। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।